अनुष्का शर्मा का आज यानिकी एक मई को जन्म दिर हैं साथ ही अनुष्का शर्मा का जन्म एक मई 1988 को उत्तर प्रदेश के अयुद्धा में हुआ था जिहां गौर हो की बैंगलूरू में पली बड़ी अनुष्का ने आर्मी स्कूल और माउंट कारमल स्कूल से पढ़ाई की और उन्हें दादा साहिफ फाल के पुरुसकार से भी नवाजा जा चुका है तो इस शादी के बाद ये अनुष्का का पहला बर्दे है आपको बता दें पिछले साल अनुष्का शर्मा ने विराट कोली से शादी की थी जिहां 11 दसंबर को दोनों गुप चुप शादी के बंदन में बन गए थे दोनों की लव स्टोरी काफ़ी दिल्चस्प है साथ ही दोनों ने पहले तो अपने रिलेशन के बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताया लेकिन फिर अचानक शादी करके सब को चौका दिया था और आज अनुष्का के बर्दे की खास मौकी पर दोनों की लव स्टोरी का एक खास और साधी साध दिल्चस्प किस्सा आज हम आपको बताने वाले हैं एक बार एक चैनल को इंट्रिव्यू देते हुए विराट ने अनुष्का को लेकर अपने मन की बात रखी थी विराट ने उसे एक मौविंड के बारे में बताया था जब वो अनुष्का के सामने रो पड़े थे दरशल विराट कोली ने बताया कि जब उन्हें टीम इंडिया का टेस्ट कप्तान बनने की खबर मिली थी और तब अनुष्का शर्मा उन्हीं के साथ थी और वो अनुष्का के सामने फूट फूट कर रहोंने लग गए थे बता दें आप सभी को विराट अनुष्का को अपना लकी चाम मानते हैं विराट ने कहा तहा कि उन्हें याद है कि वो उस समय मोहाली में थे जहां टेस्ट सीरीज चल रही थी अनुष्का तब उनके साथ ही थी जब मैलबर्न ने उन्हें टेस्ट कप्तान बनाया गया और तब भी वो उनी के साथ ही यानि के अनुष्का विराट के ही साथ थी नेक्स्ट नाइन नीजोंग रिपॉट